नमस्कार, समाचार एकांश के खास कार्यक्रम चर्चा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अमित कनौजिया। जम्मू कश्मीर को लेकर देश का कौतूहल अभी शांत नहीं हुआ है। केंद्र सरकार द्वारा कश्मीर को लेकर लिए गए निर्णय के बाद न केवल कश्मीर का भूगोल बदला है, बल्कि वह ऐतिहासिक यक्ष प्रश्न देश के सामने अब भी विद्यमान है कि क्या धारा 370 की समाप्ति कश्मीर को राष्ट्र की मुख्य धारा में शामिल कर सकेगी। लेकिन इस सवालों के बीच केंद्र सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ कश्मीर से आ रही तस्वीरें आश्वस्त करती हैं कि कश्मीरी आवाम देश के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए तैयार है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस परिवर्तन के पूर्व उल्लेख किया था कि कश्मीर में सक्रिय अलगाववादी और उग्रवादी के साथ साथ निहित स्वार्थ में लिप्त कुछ लोगों के अलावा समूची कश्मीरी जनता देश की जमहूरियत में भरोसा करती है और इंसानियत के साथ आगे बढ़ना चाहती है। सरकार भी अपने समूचे कार्यक्रमों के साथ जनता को उनके साथ हुए धारा 370 के कारण हुए भेदभाव को दूर करने के लिए तैयार है। कैसे बदलेगी कश्मीर की तस्वीर और क्या होगा बदलाव, इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रहीस सिंह स्तंभकार, सिद्धार्थ कलहंस वरिष्ठ पत्रकार। लेकिन इन दोनों ही मेहमानों से सवाल पूछने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज रात आठ बजे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्र को संबोधित करेंगे। फिलहाल शुरू करते हैं चर्चा का सिलसिला। डॉक्टर रहीस सिंह जी, सरकार ने एक बिल लाए, राज्यसभा लोकसभा पूरे संसद ने उसको मंजूरी दी।
जी। जी।
अब कश्मीर से 370 का अस्तित्व एक तरीके से समाप्त हो चुका है, कश्मीर का पुनर्गठन हो चुका है।
जी। जी।
आपको लगता है ये जो पूरी कवायद हुई, जिस तरीके के तरीके से सरकार ने ऐतिहासिक कदम उठाए, उससे कश्मीर की दिशा और दशा बदलेगी?
अमित जी देखिए, इसके दो पहलू हैं, क्योंकि जब हम किसी भी स्टेट को या रीजन को इस तरह से चेंज करना चाहते हैं तो पहला होता है कि सरकार किस तरह से वहाँ पर कोई कदम उठाती है। क्योंकि मैं जब डेवलपमेंट को कश्मीर के पढ़ता था, ऑर्डर को, उसके लॉ एंड ऑर्डर को देखता था, तो वहाँ पर एक बैरिकेटिंग सी हमको नज़र आती थी पर्टिकुलरली जो 370 की थी। और उस 370 के कारण क्या होता था कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सीधे रूट से वहाँ नहीं पहुँच पाती थी। तो ऐसी स्थिति में अगर सरकार कोई कदम उठाती डेवलपमेंट को लेकर के या अन्य चीज़ों को लेकर, वो सीधे नहीं उठा सकती थी, क्योंकि हर आर्टिकल के पार्ट में एक लगा होता था कि ये सीधे वहाँ इंट्रोड्यूस नहीं होगा जब तक कि राष्ट्रपति आर्डर नहीं करते। तो यानी वो तो टूट गया। अब हमारी सरकार जो भी चीज़ें बनाती है, क्योंकि अब आरटीई वहाँ लागू होगा, आरटीआई वहाँ लागू होगा, कंट्रोलर जनरल के जो वहाँ का उनका क्षेत्राधिकार वहाँ तक पहुँचेगा। तो हम जो करेंगे उसकी ऑडिटिंग होगी, हम जो चाहेंगे वो उसको हम सीधे वहाँ फ्लो कर सकते हैं। तो ये तो सरकार का एक कदम है और इससे बड़े बदलावों की हमें उम्मीद है। दूसरी चीज़ आप देखिए, पूरी कश्मीर का अगर एक अध्ययन करें तो वहाँ पर सामान्य जनता, प्रबुद्ध वर्ग और लीडर क्लास है। जो जो लीडर क्लास है वो शुरू से लेकर अब तक उस माइंडसेट में है कि वो 370 के एक कहना चाहिए कवर अप में रहना चाहती है, उससे बाहर नहीं आना चाहती। उसमें उसकी जो फीलिंग है वो क्या है, इजी गोइंग है हमें नहीं मालूम, लेकिन वो उसको बनाए रखना चाहती थी, यानी वो माइंडसेट जल्दी नहीं बदलेगी। प्रबुद्ध वर्ग है वो डायलमा में था, वो दोनों तरफ चलना चाहता था। वो हम जब कोई सुविधाएँ भारत सरकार से लेता है, यानी आप सिलेक्ट होकर आईएएस तो बनना चाहते हो, तब आप भारतीय प्रशासनिक सेवा में आना चाहते हो, लेकिन लौट के आप फिर वही हमारा कश्मीर तक आप सीमित रहना चाहते हो, आप नेशन के साथ नहीं उस तरह से जुड़ पाते हो। उसको थोड़ा सा ज़्यादा फोर्स करके उसके माइंडसेट को बदलना होगा। जनता जो है वो माइंडसेट ईजी बदल लेगी, जैसा मुझे लगता है, जैसा दो दिन से मैं तस्वीरों, क्योंकि जनता को क्या चाहिए? रोजगार चाहिए, शिक्षा चाहिए, हेल्थ चाहिए, डेवलपमेंट चाहिए, शांति चाहिए, कानून और व्यवस्था सुचारू रूप से हो ये चाहिए, और सुरक्षा चाहिए। तो वो उसे मुहैया होने लगेगी। तो मुझे लगता है वो धीरे धीरे जल्दी ही उन चीज़ों को अडाप्ट कर लेगी, एक नए पैरामीटर के साथ जब आएगी तो आपको बड़े बदलाव दिखेंगे। हाँ, अभी वहाँ की लीडरशिप अपने माइंडसेट को नहीं चेंज करेगी, तो इसलिए सरकार के साथ अपर पर चुनौतियाँ हैं, लोअर पर बहुत ज़्यादा चुनौतियाँ नहीं हैं। लोअर पे सरकार को अपनी चीज़ों को इंट्रोड्यूस कराना है, नीचे तक पहुंचाना है और उसको विकास में तब्दील करना है।
सिद्धार्थ कलन जी, आपने सुना कि अपर जो लेवल है उसको ज़्यादा दिक्कत है। जब गृह मंत्री अमित शाह लोकसभा और राज्यसभा में भाषण दे रहे थे, धारा 370 का प्रस्ताव पेश किया, तो उन्होंने कहा कि धारा 370 के हटने से एक फ़ायदा कश्मीरियों को मिलेगा कि उनके यहाँ रोजगार आएगा, उनको शिक्षा में जो अभी तक की दिक्कतें हो रही थी वो काफ़ी हद तक दूर होंगी और कई तरीके की सहूलियतें मिलेंगी। उसको आप किस कैसे विश्लेषित करते हैं कि क्या फ़ायदा होने वाला है कश्मीरियों को?
देखिए, कश्मीर की समस्या, जैसा अभी रहीस सिंह जी भी कह रहे थे कि निवेश की है कश्मीर में, रोज़गार की समस्या है और ये सबसे बड़ी समस्या है। शायद अलगाववाद के इतने ज़्यादा प्रभावी हो जाने की, हावी हो जाने का एक बड़ा कारण ये भी रहा कि कश्मीरी नौजवान के पास रोज़गार नहीं है। कश्मीर में निवेश नहीं था, कश्मीर में औद्योगिकरण नहीं हुआ और लॉ एंड ऑर्डर एक ऐसा इशू है कि हम आज उत्तर प्रदेश में बैठे हैं, हम पिछले पंद्रह सालों से देश के उद्यमियों को ये बताते जा रहे हैं कि हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम नहीं है। अभी हमारे यहाँ निवेश सम्मेलन हुआ, ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनीज हुई, हम बार बार हम आश्वस्त करते हैं उद्यमियों को कि हमारे यहाँ कोई ऐसा लॉ एंड ऑर्डर का इशू नहीं है।
मुझे ऐसा लगता है कि कश्मीर में अभी एक खुशी की बात यह है कि आने वाले समय में कश्मीर में एक इन्वेस्टर समिट होने जा रही है, जो कश्मीर की पहली इन्वेस्टर समिट होगी। देश के तमाम उद्योगपति वहाँ पर जाएंगे, बैठेंगे और अवसर देखेंगे कि कश्मीर में कहाँ कहाँ निवेश हो सकता है। तो कश्मीर में रोज़गार का सृजन होना, कश्मीर में कश्मीरियों को ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि कश्मीर में प्रशासनिक सेवाओं के अवसर बहुत कम हैं। ऐसा नहीं है कश्मीर में टैलेंट नहीं है, टैलेंट बहुत अच्छा है कश्मीर में। रहीत सिंह जी बेहतर जानते हैं कि कश्मीर के लड़के हमारे यहाँ सिविल सर्विसेज में बहुत अच्छी पोजीशंस पे आते रहे हैं, लेकिन जी लेकिन समस्या बस ये है कि कश्मीर में रोज़गार के अवसर मध्यम वर्ग को, निम्न मध्यम वर्ग को वो शून्य के लगभग है।
टॉपर भी रहे हैं, सेकंड टॉपर भी रहे हैं।
पर्यटन एकमात्र एक ऐसा उद्योग है जिससे कश्मीर चलता है और अलगाववादी हरकतों की वजह से उस पर भी असर पड़ता है। तो ये मुझे लगता है कि कश्मीर में निवेश के अवसर अगर खुलें, कश्मीर में उद्योग लगें, कश्मीर का विकास हो, कश्मीर में उससे रोज़गार पैदा हो, तो 370 के ख़त्म होने का सबसे बेहतर असर कश्मीर में तुरंत दिखने लगेगा। और जो लीडरशिप के माइंडसेट की बात कही है अभी रही सिंह जी ने, देखिए लीडरशिप पर मुझे लगातार मैं कश्मीर जाता रहा हूँ और एक वर्ष पहले भी मैं कश्मीर था, एक नागरिक की हैसियत से, कोई पर्यटन के लिए नहीं गया था। मैंने ये पाया है कि कश्मीर के जो जिन नेताओं की बात कही है, कश्मीर के क्षेत्रीय नेताओं की बात कर रहे हैं रही सिंह जी, इन क्षेत्रीय नेताओं की स्वीकार्यता बहुत न्यूनतम रह गई है कश्मीर में। दरअसल अगर आप देखें कश्मीर के चुनाव दर चुनाव तो सात आठ परसेंट वोट वहाँ पाकर आ, ये लोग सरकारें बनाते रहे हैं या संसदों में पहुँचते रहे हैं, विधायक बनते रहे हैं। तो बहुत इनकी स्वीकार्यता नहीं है, क्योंकि किन्होंने क्या किया है ये कश्मीर की जनता के सामने है। वो दोनों ही पार्टियों की बात मैं कर रहा हूँ, जो दोनों महत्वपूर्ण क्षेत्रीय पार्टियां हैं वहाँ पर, पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो इनको लेकर कोई बहुत ज़्यादा वहाँ ऐसा नहीं है कि इनकी एक आवाज़ पे कश्मीरी इकट्ठा हो जाता है या कश्मीरी कुछ कर, करने को आमादा हो जाएगा। ये अपनी क्रेडिबिलिटी वहाँ पर इनकी ख़त्म हो चुकी है। ये कोई इशू नहीं है। इशू ये है कि हम कितनी जल्दी वहाँ पर जन सामान्य को ढर्रे पर ला सकते हैं, नॉर्मलसी की ला सकते हैं, और कितना आ, कम समय में हम वहाँ पर उद्योग धंधे और तमाम रोज़गार के अवसर पैदा करने लगेंगे, जिसमें आम कश्मीरी वो नौकरियों में आ जाए, आम कश्मीरी के रोजी रोटी का जुगाड़ हो जाए, आम कश्मीरी को बेहतर स्वास्थ्य चिकित्सा की सुविधाएं, पढ़ाई की सुविधाएं मिलने लगे।
नॉर्मलसी की ओर ले जाए।
क्योंकि आज भी कश्मीर में अगर हम देखें, जो कश्मीर मेडिकल कॉलेज है, शेर कश्मीर मेडिकल कॉलेज है। इसके अलावा अगर कश्मीर में किसी को गंभीर बीमारी होती है तो उसे चंडीगढ़ या दिल्ली के अलावा कोई रास्ता नहीं है। वहाँ पर बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं हैं और दूर दराज के इलाकों में तो बिल्कुल ही नहीं है।
प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना का भी लाभ अभी तक नहीं पहुँचा था, लेकिन अब उम्मीद।
हाँ लाभ नहीं मिला है तो मुझे लगता है कि अगर इन सब कदमों से कश्मीर के नौजवान को रोज़गार मिले, कश्मीर के नौजवान की शिक्षा की सुविधाएँ बेहतर हो जाएँ, स्वास्थ्य की सुविधाएँ बेहतर हो जाएँ, तो कश्मीर का आवाम उसको वेलकम ज़रूर करेगा। और कश्मीरी नेताओं के मत भिन्नता होने का कोई असर कश्मीर की जनता पर पड़ने जा रहा है या उनकी बहकावे में आके कश्मीर की जनता कुछ करने जा रही है, इसकी संभावना मुझे कहीं दूर दूर तक नहीं दिखती है।
डॉक्टर रहीस सिंह जी, जैसे कि तस्वीरें भी आई, जो एनएसए हैं वो वहाँ पहुँचे, आम लोगों से मिलते नजर आए। इसके अलावा ये जो आने वाला हफ्ता है बड़ा महत्वपूर्ण दिख रहा है। एक त्यौहार है जो आने वाला है, कल फ्राइडे भी है, उस पर है, तो आपको लगता है कि ये जो एक हफ्ता जो आने वाला है, पंद्रह अगस्त भी है और चौदह अगस्त पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस डे, पंद्रह अगस्त यहाँ पे, तो सरकार को कहीं ना कहीं एक सतर्कता भी रखनी होगी, साथ ही धीरे धीरे नॉर्मलसी की ओर जाना होगा।
नहीं, बिल्कुल अमित जी, अगर आप बहुत सारे इनपुट्स को अगर उनको देखें तो देखिए, जो एक चीज़ है ना, जम्मू कश्मीर के अंदर एक जो फिल्ट्रेशन इनफिल्ट्रेशन हुआ या एक बहुत माइन्यूट माइनर क्लास है जो सेपरेटिज्म के माइंडसेट को रखता है, तो जैसे हम उस पर से अगर इन चीज़ों को हटाते हैं जो आज हमने टेकअप कर रखा है वहाँ, तो वो एंटी नेशन या एंटी एस्टेब्लिशमेंट एक्टिविटीज़ को प्रमोट कर सकता है। और जिन त्योहारों की ओर आप इशारा किए हमारे स्वतंत्रता दिवस तक अगर आप पहुँचे, तो मुझे लगता है कि इसमें हमें तीन चीज़ों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती। एक, जैसा कि हमने अपने एनएसए की तरफ से प्रयास देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा कि वो लोगों से मिल रहे हैं, उनके साथ बात कर रहे हैं, उनके साथ भोजन कर रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि जो वहाँ की फैमिलीज़ हैं, वहाँ के जो बुज़ुर्ग हैं, वहाँ के जो लोग जिनका समाज पे निचले स्तर पे प्रभाव है, वो उन चीज़ों को समझेंगे। वो भारत के असेंबली में, वो संसद में जो पास हुआ बिल है उसके बारे में भी जानेंगे कि हमारा उद्देश्य आपको जोड़ना है, आपको अलग करना नहीं है।
और कई वो चीज़ें जिनसे वंचित रहे वो भी पहुंचाना है।
बिल्कुल है। तो एक ये मुझे अच्छा लगा। दूसरी चीज़, अभी हमें क्या होगा कि जो हमारा लोकल एडमिनिस्ट्रेशन वो कमोबेश आरपीएफ या सीआरपीएफ के पास है, तो हमें उसको भी किसी तरह से कनेक्ट करना, हमें यह तो नहीं देखना है कि वहाँ पर निचले स्तर पे लोगों का जो जो रुझान है वो किस तरफ है। खास करके इन त्योहारों में हमको ढील देनी पड़ेगी, हमारी सरकार को वहाँ पर ढील देनी पड़ेगी, तो उसके रिपरकशंस क्या आ सकते हैं, एक ये देखना पड़ेगा। और तीसरी चीज़ जो है, स्वतंत्रता दिवस को अब हम जब एंजॉय करते हैं तो हमारा ये मोटो होना चाहिए कि हम कश्मीर के युवा आवाम को जो उसको कैसे अपनी तरफ तेजी से लाएं, क्योंकि हमारी रीढ़ वहां पर वही है। जैसा कि अभी सिद्धार्थ जी ने कहा कि वहाँ का जो क्षेत्रीय जो पॉलिटिकल एक तंत्र है वो उतना मायने नहीं रखता है, मायने रखता है वहाँ का जनरल अवाम, मायने रखता है वहाँ का यूथ। क्योंकि यूथ क्या है, जैसे वो जो भी पढ़ लिख रहा है, हम चाहते हैं कि हमको रोजगार मिले। दूसरा क्या, हम चाहते हैं कि हम मेन स्ट्रीम के साथ जुड़ें। हम नहीं जुड़ते हैं तभी जो सेपरेटिस्ट हैं उनका दिमाग पर हमारे प्रभाव पड़ता है। अगर हम वर्किंग एंगेज हैं तो हमको कोई आकर के नहीं ये पढ़ा पाएगा कि ये इंडिया गलत कर रहा है या ऐसा नहीं कर रहा है या वैसा नहीं कर रहा। तब तो वो उनके पास प्रमाण होगा ना कि हमें भारत सरकार ने ये दिया है और हम इसकी वजह से ही आज खड़े हैं। तो हमें तेजी से उस यूथ को अपनी पॉलिसी से अवगत कराना होगा, उद्देश्यों से अवगत कराना होगा, मेन स्ट्रीम में लाना होगा। जितनी शीघ्रता से हमारी मैकेनिज्म वहां पर चल सकती है, मुझे लगता है उतने ही अच्छे रिजल्ट हमें मिलेंगे। एक चीज मैं और यहाँ पर कहना चाहूँगा कि सामान्य तौर पर हम बार बार देखते थे कि पाकिस्तान की तरफ से एक लाइन ऑफ कंट्रोल से इन्फिल्ट्रेशन किसी न किसी तरह से होता था या किसी न किसी तरह से मैसेजिंग होती थी जो आ, हमारी शांति को, हमारे लॉ एंड ऑर्डर को इफेक्ट करती थी। अब वो पॉसिबल नहीं है फिलहाल। तो जब वो नहीं होगी तो हमारा यूथ जो है वो डाइवर्ट इतना जल्दी नहीं होगा, क्योंकि वहाँ का यूथ, मैं दिल्ली में बहुत सारे ऐसे कश्मीरी यूथ से मिला जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, उनका इतना माइंडसेट ऐसा नहीं है, वो प्रो नेशन है। लेकिन मैंने कहा ना कि जब बार बार आप उनके अब तक दिमाग में वो ब्रेन मैपिंग करते थे कि नहीं ये भारत अलग है और कश्मीर अलग है, तो जाहिर सी बात है बचपन से जब उसको ये बात बताई गई तो वो लेके चला रहा। अब हमें उसके जस्ट अपोजिट उन चीज़ों को उसको डालना है, उसके ब्रेन मैपिंग करना है और उसको लाना है। इसमें केवल पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट, केवल हमारा जो तंत्र है, शासन तंत्र है, ये नहीं, हमें इसमें कुछ थोड़े थिंकर्स को, कुछ सोशल वर्कर्स को भी, हाँ उसमें करना पड़ेगा।
सिविल सोसाइटीज को भी इन्वॉल्व करना पड़ेगा। सिद्धार्थ जी, आज प्रधानमंत्री राष्ट्र के नाम संबोधित करेंगे, जैसा कि एक तरीके से सब प्रबल संभावनाएं हैं कि इसमें जो धारा 370, उसके अलावा जो जम्मू कश्मीर परिवर्तन हुए उसको लेकर प्रधानमंत्री कुछ देश के नाम संबोधन दे सकते हैं। आपको क्या उम्मीदें हैं? खासतौर पे डॉक्टर साहब ने युवाओं की बात की, तो कुछ आपको लगता है बड़ी चीज निकल करके युवाओं के लिए, कश्मीर के लिए इसमें आ सकती है?
देखिए, अभी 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 संसद ने कानून पास किया, संसद ने एक क्लॉज को हटाया, धारा तीन सौ सत्तर के खंड दो तीन को हटाया, पैंतीस ए निष्प्रभावी किया। ये तो एक संसदीय कार्य था जो पूरा हुआ है। अब कश्मीर के अवाम पर, कश्मीर के नौजवान पर क्या इसका असर होने जा रहा है और सरकार का क्या रोड मैप है, ये प्रधानमंत्री आज आठ बजे जब अपना संबोधन देंगे तो बताएँगे। जाहिर सी बात है कि आगे क्या रोड मैप है ये तो संसद में नहीं बताया जा सकता है, ये तो अब सरकार बताएगी कि अब हम कश्मीर में हमने इन प्रावधानों को हटाने के बाद हमने ये रोड मैप बना रखा है, हम इस रास्ते पर कश्मीर को अब लेकर जाएंगे और हमारे पास नौजवानों के लिए ये योजनाएं हैं, हमारे पास कश्मीर में निवेश कैसे हो इसके लिए हमारे पास क्या है, हम कैसे कश्मीर की व्यवस्था को पटरी पर लाएंगे, बहुत सारी चीज़ों का खुलासा आज प्रधानमंत्री आठ बजे अपने संबोधन में करेंगे।
ले जाएँगे।
और वो मुझे लगता है कि कश्मीर के अवाम के लिए, कश्मीर के नौजवान के लिए वो भरोसे की एक चीज़ होगी, क्योंकि अभी तक कश्मीर के नौजवानों पर अभी रहीस सिंह जी ने कहा, आपने भी माना कि जो कश्मीर के क्षेत्रीय नेता हैं, कश्मीर के क्षेत्रीय नेताओं का असर समाप्त हुआ तभी तो दूसरे तत्व जो है उनको बरगलाने में कामयाब रहे। लेकिन अगर कोई, अगर देश का प्रधानमंत्री उनको अपना एक रोड मैप उनके सामने लेकर जाता है, एक भरोसा उनको देता है, तो मुझे लगता है कि उस भरोसे की बुनियाद पर वो नौजवान उस रास्ते पर चलने के लिए ज़रूर तैयार होंगे। और ये कश्मीर को पटरी पर लाना, कश्मीर की दशा दिशा को दुरुस्त करना, ये कोई जादू की छड़ी नहीं है कि सत्तर साल से जो कुछ चला आ रहा है कश्मीर में उसको आप एक दिन में उसमें परिवर्तन देख लेंगे, या सत्तर साल से अगर वहाँ उद्योग धंधे नहीं लगे हैं, निवेश नहीं हुआ है, तो वो अचानक अगले एक साल में आपको वहाँ उसकी वो नहीं, भरमार नहीं दिखाई देगी।
मैं
ये प्रोसेस है जो स्टेप बाय स्टेप चलेगा कि कैसे निवेशकों को ये लगेगा कि हाँ अब हमें कश्मीर में निवेश करना चाहिए, कैसे कश्मीर की मैन पावर का इस्तेमाल किया जाना चाहिए, कैसे कश्मीर में नॉर्मलसी लाने के बाद क्या-क्या नई चीज़ें वहाँ शुरू की जा सकती हैं, किस रास्ते पर जाना है, हम हैवी इंडस्ट्रीज जाएंगे तो कहाँ तक जाएंगे, हम वहाँ के पर्यावरण को कैसे बचाते हुए वहाँ के एमएसएमई को कैसे हम प्रमोट करेंगे, वहाँ की दस्तकारी, वहाँ के शिल्प, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कश्मीर में। कश्मीर बहुत, बहुत सारे मायनों में बहुत रिच है और कश्मीर अकेले अगर कश्मीर की में जो चीज़ें खसूसियतें पाई जाती हैं, अगर उनको ही हम बतौर इंडस्ट्री डेवलप करना शुरू करें तो कश्मीर के लोगों के पास रोज़गार की कमी नहीं होगी। ये सब तमाम ऐसे वो हैं, पूरा एक रोड मैप मुझे उम्मीद है कि प्रधानमंत्री अपने आज के संबोधन में ये देश के सामने बताएंगे कि हमने कश्मीर के लिए क्या-क्या योजनाएं बना रखी हैं और कैसे कश्मीर के अवाम की, कश्मीर के नौजवान की उससे तरक्की होगी और कैसे उसको उस पर भरोसा करते हुए उस रास्ते पर चलना चाहिए।
डॉक्टर रईस जी, इन सबसे तर कश्मीर में क्या सकारात्मक बदलाव आने वाले, लेकिन हमारा जो पड़ोसी देश है पाकिस्तान, वो लगातार एक कहीं कहीं ना कहीं पैनिक सिचुएशन में दिख रहा है, एक फाउल क्राई जिसको कहना चाहिए वो लगातार कर रहा है। भारत अपने इंटरनल मैटर में कुछ भी करता है, ये भारत का एक सॉवरेन राइट है। ऐसे में जो पाकिस्तान की तरह तरफ से कदम उठाए जा रहे हैं वो क्या क्या संकेत देता है कि कहीं ना कहीं वो पैनिक मोड में है या कहीं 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 ना कहीं दबाव में है?
नहीं, अगर पाकिस्तान के पूरे इतिहास को देखें तो उसमें जो तीन मैं पार्ट मानता हूँ, जो एक सेवेंटी के बाद जो चला और एक जो फिफ्टी टू सेवेंटी और एक इमीडिएट आज़ादी के बाद। तो आप देखिए कि पाकिस्तान सेवेंटी के पहले भारत से या सेवेंटी वन तक हम ले जाएँ तो वो प्रत्यक्ष युद्ध उसने करने की कोशिश की और उसमें वो हारा दोनों बार। लेकिन उसके बाद में धीरे धीरे क्या हुआ, उसने पहले ही एक डॉक्यूमेंटेशन उसका हुआ था, आर्मी जनरल ने किया था कि अब भारत से आप प्रत्यक्ष लड़के नहीं जीत सकते, आप अप्रत्यक्ष रूप से लड़ें, प्रॉक्सी वार करें।
प्रॉक्सी वॉर।
और 80 के डिकेड में आप देखिए ऑपरेशन टोपाक या अन्य दो ऑपरेशन उन्होंने चलाए और उनका उद्देश्य पूरा क्या था कि जो रशिया के वाप, वापस होने से अफगानिस्तान के बाद जो उनका तालिबान और अन्य बचे थे उनको भारत के बॉर्डर पे ले आओ। तब से लेकर आज तक पाकिस्तान का एकमात्र उद्देश्य रहा, नंबर एक, अगर आप बॉर्डर पे देखेंगे तो भारत को चुनौती दो और डिप्लोमेटिक उस पे देखेंगे तो जहाँ कहीं पर भी अंतर्राष्ट्रीय फ्रंट हो वहाँ पर कश्मीर इशू आप ले आओ लगातार, यानी उसकी कूटनीति और उसकी आंतरिक राजनीति ये दोनों कश्मीर सब्जेक्ट पर चलती रहीं, यानी ये कहिए कि वो जिंदा रहीं कश्मीर पे। और दूसरा उसका जो कट्टरपंथी समूह है वो भी कश्मीर पर जिंदा रहा। तो ये दो जो दो पराश्रित चीजें हैं, उसकी राजनीति, उसकी कूटनीति और उसका कट्टरपंथी वर्ग, ये तो अब निराश्रित अवस्था में आ गए, तो पैनिक तो वो होगा ही होगा। एक बात। दूसरी चीज अगर आप देखें, अब वो अपने अवाम को अभी तक जितने चुनाव उनके उठा के देख लीजिए या जो भी देख लीजिए, वहाँ कश्मीर वो इशू ले आता था, अब अवाम को क्या देगा? चौ तीसरी चीज, अगर उनकी सेना है वो पराजित महसूस कर रही है, वो फील कर रही है कि वो इंडिया से हार गई है, और रियल स्टेक होल्डर वहाँ पर कौन है? सेना है। तो सेना इमरान के ऊपर, इमरान खान के ऊपर जो जिस तरह दबाव बना रही है, अब इन सबसे उबरने का उसके पास एक ही रास्ता है कि आप इंडिया को लेकर पैनिक होइए। अब आप वो जो हुए भी पैनिक हैं, उसमें मैसेज क्या पूरे वर्ल्ड को दे रहे हैं? उन्होंने क्या किया, अपने काउंसलर को रिकॉल कर लिया और हम हम हमारे को वापस भेज रहे हैं। तो हमें उनकी जरूरत ही वैसे कहाँ रह जाती जब वो अपना वापस बुला रहे हैं। ये डिसीजन द्विपक्षीय के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय प्रिंसिपल पर चलता है। आप वहाँ क्या जवाब देंगे, पाकिस्तान क्या जवाब देगा? दूसरी चीज, उन्होंने ट्रेड को बैन किया, बायलैटरल ट्रेड को। हमारा उनका बायलैटरल ट्रेड था कितना, पॉइंट थ्री परसेंट टोटल ट्रेड का। और दूसरी चीज आप देखिए, पुलवामा के बाद हमने उनका मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा खत्म किया, हमने उन पर इंपोर्ट ड्यूटी 200 परसेंट लगा दी। तो हमने उनके ट्रेड को ब्लॉक किया जिस पर वो लगातार एक प्रयास कर रहे थे कि इंडिया रिलेशन को नॉर्मलाइज करे और ट्रेड जो रिस्ट्रिक्शन लगे हैं उनको वो कम करें। हम तो विश्व स्तर पे नहीं कह रहे थे। तो ये हमसे ट्रेड को बनाए रखना ये पाकिस्तान की जरूरत है, हमसे डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाए रखना ये हम दोनों की जरूरत है। तो यहाँ पर आप देखिए ट्रेड में वो करके अपना नुकसान पूरा कर रहे हैं, और अगर वो डिप्लोमेटिक रिलेशन खत्म कर रहे हैं तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे वो ये भी नहीं कह सकते कि भारत हमसे बातचीत नहीं कर रहा। आज तक तो वो यही दबाव बनवा रहे थे कि भारत बातचीत करे। तो इस स्तर पे देखिए वो पराजित है, और पराजित होने पर जो उसमें एक खीज है वो मुझे उनकी सरकार, उनकी पार्लियामेंट और हर जगह पर दिख रही है। इवन then उनके सारे अखबार आ, मतलब जो है भरे पड़े हैं, डांस से लेकर हर एक लिख रहा है कि इंडिया ने ये गलत किया, इंडिया ने मनमानी कर। इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है, हम कोई कानून अपने पार्ट के लिए बनाएं, ये हमारा जो है संप्रभु अधिकार है, हम आपसे पूछ के थोड़ी ना बनाएंगे।
सिद्धार्थ जी, कश्मीर की बात हो रही है, लेकिन इसी इसी के साथ ही लद्दाख, मैं लद्दाख की बात खासतौर पे करना चाहूँगा कि लद्दाख को एक बहुत पुरानी मांग जो थी यूटी का दर्जा, वो यूटी का दर्जा मिलने से लद्दाख की क्या बेहतरी होगी और साथ साथ ही लद्दाख जो है वो सामरिक तौर पे बहुत महत्वपूर्ण है, उसकी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है उसमें क्या फ़ायदा मिलेगा भारत को?
देखिए, जितनी पुरानी मांग कश्मीरियों की है अपनी, जो वो अब तक करते रहे हैं, मोर ऑटोनॉमी और बहुत सारी चीज़ों की, करीब करीब इतनी पुरानी मांग ही लद्दाख की भी चली आ रही है। ये अलग बात है कि कश्मीर के शोर में लद्दाख की आवाज़ नहीं सुनी गई,
लद्दाख।
नहीं सुनी नहीं, लेकिन लद्दाख का लद्दाख हमेशा यूटी माँगता था, वो एक देश एक निशान एक विधान में रहने के लिए हम
लेकिन जितना पुराना ये, हाँ हाँ वो यू वो राज्य वो राज्य वो राज्य का दर्जा संभव ही नहीं है और राज्य का दर्जा फीजेबल नहीं है। तो लद्दाख ने अपने आप को अलग करने की बहुत लंबे समय से मांग की। अब मैं आपको बताऊं कि उनकी उस मांग को बहुत पार्शियल, कुछ परसेंट एड्रेस करते हुए वो ऑटोनॉमस हिल डिस्ट्रिक्ट काउंसिल उनके यहाँ बनाई गई। लेकिन वही अभी जो रहीत सिंह जी कह रहे थे कि जो कश्मीर की क्षेत्रीय राजनीति है, उस क्षेत्रीय राजनीति में हुआ ये कि लद्दाख की जो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनाई गई, उस काउंसिल के अधिकारों को ही उस क्षेत्रीय राजनीति ने डाइल्यूट करना शुरू कर दिया। यानी कि एक तरफ तो आपने उनको बहुत सारे पंचायत पे स्थानीय निकाय के स्तर पर अधिकार देने के लिए बनाया था स्वायत्तशासी जिला, लेकिन उन अधिकारों पर को भी आप हड़पने लगे। तो एक लद्दाख जो है वो उस एक उपेक्षित वो महसूस कर रहा था कि भी हमको बहुत सीमित से अधिकार भी दिए, उन अधिकारों की भी कतर बहुत शुरू हुई और धीरे धीरे करते हुए आ, मैं आपको बताऊं, मुफ्ती महबूबा वहाँ पर मुख्यमंत्री थी, उस काल तक आते आते तो ये हो गया था कि लद्दाख का एक शौचालय जो है वो भी जो है उसको लिए भी श्रीनगर तक फाइल चली जाती थी।
उपेक्षित महसूस कर रहा था।
तो लद्दाख की ये जो डिमांड है कि लद्दाख को अलग किया जाए या एक अलग एंटिटी लद्दाख, लद्दाख ने कोई राज्य की मांग, लद्दाख ने कोई स्वायत्तता की और कोई मांग लद्दाख की नहीं थी। लद्दाख का ये कहना था कि हमारे लिए प्रशासनिक तौर पर संभव नहीं है कि हमको गवर्न करने हमारे फैसले उतनी दूर बैठकर लिए जाएं।
और साथ ही जो फंड भी जाता था लद्दाख के लिए वो भी नहीं खर्च होता था वहां
तो अब हाँ, वही मैंने कहा ना कि लद्दाख को जो बहुत सीमित इतने दिनों की लड़ाई के बाद उनको जो थोड़ा बहुत एक
मिला है।
ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का दर्जा मिला, आप उसको भी उसको भी काटते छांटते आप उसको भी बिल्कुल आपने उसको जो है वो लिमिटेड करते हुए बिल्कुल नाम मात्र का रखा था। तो ये लद्दाख के अंदर ये कसक बहुत पुरानी थी। लेकिन सवाल ये है कि चूंकि लद्दाख की आबादी बहुत कम है, लद्दाख में मेरा ख्याल से पाँच लाख लोग कितने हैं, अब
जी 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 लगभग लगभग यही।
और दो ही लेह और कारगिल दो।
अब और आबादी बहुत कम है तो लद्दाख की आवाज़ सुनी नहीं जाती थी, उनकी कोई इंटरनेशनल की तो बात छोड़िए, उनकी आवाज़ दिल्ली तक नहीं पहुंचती थी। तो लद्दाख का मुझे लगता है कि लद्दाख में डेवलपमेंट की असीम संभावनाएं हैं। लद्दाख इंडिपेंडेंटली, लद्दाख एक यूनियन टेरिटरी के तौर पर, या लद्दाख को यूनियन टेरिटरी तो लद्दाख को इसे कहते हैं ना, थोड़ा मांगा था बहुत मिला। <laughs> अगर लद्दाख को ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट का ही पूरी तौर पर दर्जा देकर उनको वहीं एक स्वायत्तशासी निकाय और वो करके दिया जाता, उससे भी लद्दाख अपना बहुत कुछ भला कर सकता था। तो लद्दाख के लिए मुझे ऐसा लगता है कि ये इससे बड़ी प्रसन्नता का विषय लद्दाख के लिए आज़ादी के बाद से अब तक नहीं आया होगा, क्योंकि वो वाकई में उनके लिए ये बहुत आवश्यक था। मैं कश्मीर और जम्मू इनके मसलों को आप अलग कर दीजिए, केवल लद्दाख की अगर आप बात कीजिए तो लद्दाख का तो जिसे कहते हैं ना कि विकास के रास्ते का सबसे बड़ा रोड़ा ये था कि लद्दाख उस राज्य में आ रहा था जिस राज्य में वहाँ उसकी कोई, उसके क्षेत्र विशेष की कोई सुनवाई नहीं थी।
बहुत बहुत शुक्रिया सिद्धार्थ जी और डॉक्टर रईस सिंह जी, आप दोनों ही मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप दोनों ही मेहमान आए और जम्मू कश्मीर से जुड़े जो परिवर्तन हुए उस पर अपनी राय रखी। तो फिलहाल चर्चा में इतना ही, धन्यवाद।